subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप ही का अपने YouTube चैनल हाई टेकिनफो में तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस परका अपने Android मुबाल फॉन को convert कर सकते हैं एक laptop में दोस्तों Android मुबाल फॉन को laptop में convert करने से मेरा मतलब है कि आप अपने Android मुबाल फॉन में laptop की तरह ही Windows operating system run करा सकते हैं और laptop में आप जो जो काम करते हैं वो सभी काम अब आप अपने Android मुबाल फॉन में भी कर पाएंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में बताया जाने वाले उट्रेक बहुत ही ज्यादा simple और easy है मैं आशा करता हूँ आज के वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आएगी और वीडियो का की प्रोसेट करने से पहले मैं आप सभी से request करता हूँ कि अगर आपने हमारी YouTube चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी अभी हमारी YouTube चैनल को सब्स सके तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों अपने Android mobile phone में Windows operating system run कराने के लिए सबसे पहले आपको अपने mobile phone के play store पर जाना है और यहाँ पर आपको एक application डाउलोड करना है application को नाम है Limbo PC Emulator और दोस्तों आप इस application के rating देख सकते है इस play store में इस application को 4.2 स्टार दि दोस्तों इस application के downloading link मैंने video description में दे दिया है तो video description में देगे link के मदब से आप directly इस application के download कर सकते हैं application download हो जाने के बाद अब आपको इस application को open करना है अब आपको i acknowledge पे click करना होगा अब आपको इस change log instruction का पूरा पढ़ लेने के बाद आपको okay पे click करना होगा now click on okay again तो जैसे कि आप देख सकते यह application properly work कर रहा है तो अब आप इस application को minimize कर लीजिए अब दोस्तों आपको video description में जाना है video description में मैंने एक link दे होगा है उस link को आपको copy करके अपने mobile phone के web browser पेस्ट करके search कर लेना है अब आपको login करना होगा अपनी google के ID से उसके बाद यहाँ पर आप एक download का icon देख पाएंगे उस download का icon पर आपको click कर लेना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 207MB की एक zip file यहाँ पर download हो रही है अब आपको zip file successfully download हो जाने के बाद आपको file manager या फिर file explorer ओपन करना है अपने mobile phone में अब आपको storage में जाकर download folder को open करना होगा अब दोस्तों यहाँ पर आप एक file देख पाएंगे जिसका नाम है win95.zip अब आपको इस file को extract करना है limbo folder में तो यहाँ पर आप दिख सकते है limbo folder में file extract हो रही है अब दोस्तों आपको limbo application को open करना है जो application हमने सबसे पहले download किया था अब दोस्तों यहाँ पर आपको settings करने है इस application की load machine के सामने आप एक drop down देख पाएंगे वहाँ पर आपको new code choose करना होगा उसके बाद machine में आप कुछ भी mention कर सकते हैं यहाँ पर हम mention कर देते हैं windows xp अब दोस्तों आपको RAM memory चेंज करना होगा RAM memory में आप 512MB सेलेक्ट कर लिजे नाओ क्लिक ओन hard disk A और इसके आगे ही आप एक drop down देख पाएंगे वहाँ पर आपको open code select कर लेना है अब आपको browse करना है limbo folder limbo folder open होने के बाद आपको win95 folder को open करना है अब दोस्तों आपको user interface के drop down में आपको vnc सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों आपको सभी steps को same to same follow करना होगा जैसे मैंने आपको दिखाया अगर आप कोई भी step miss करेंगे तो आप अपने mobile phone में windows operating system run नहीं कर पाएंगे तो आप same to same सभी steps को follow कीजिए now you have to click on play बटन अब दोस्तों आपके mobile phone में windows को load होने में थोड़ा time लगेगा तो आपको यहापे थोड़ा wait करना होगा अब आप देख सकते हैं Microsoft Windows XP professional का logo हमारे सामने आ गया है अब चल्गोस्तों आपके बच्छोस्तों आपके लिए आपके लिए अब आपके लिए अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा Android मोबाइल फॉन विलकुल किसी Windows, Laptop या फिर Computer की तरह यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है दोी अब दोगी लाँ पिर किसी इंड डिर सो उन देख गहाँ आप. भंगый तरह अञाँ प्लीर अर यहाँ लाँ क्योंदेर लाँ लाँ तर झाल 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 झाल